नमस्कार भायो स्वागत आपका एक बार फिर से तो भायो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आई पील का नुवा मेज राजस्थान रोयल्स वर्शीज दिली कपिल्स के बीद जो खिल आ जाएगा उसमें हमारी ग्रैंड लिक की क्या टीम रहने वाली है इस वीडियो में हम सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के खिलाडियों के ऊपर बात करेंगे की ग्रैंड लीग की टीम में कौन से ट्रमकाड़ी खिलाड़ी आ सकते हैं या ग्रैंड लीग की टीम के लिए परफेक्ट कापन वाइस कापन कोन हो सकता है जो सबसे ज्यादा पॉइंट दे सकता ह युनिक का तंग कौन हो सकता है और कोन से बड़े खिलाडी आज के मैच में फलोप होते हैं तो कि हर वीडियो में हम बड़े खिलाडी को डूप करके चलते हैं ज्यादातर वो खिलाडी फलोप भी होते हैं कुछ ट्रॉमकाड़ खिलाडियों को भी हम अपनी टीम में रखकर चलते हैं और वो खिलाडी ग्रेंड लि की nuestras तो आज करम चलो और तीन से शरन अपनी टीम में रखते हुए चलो कज़ो्टर वाहिस क फोड़ा यूनिक मनाते वेज packet available फोड़े आपस उसका अनुमान लगाऊ बैटिंग ओडर किस늘 अपनी सेलेक्षन सबसें के इंपोर्टेंट होता ग्राइन लीग की टिकी ह Wrong आप मांने ही रखते हैं यह ज्यादा मायनी नहीं रखता दो ही बाते ज्यादा माइने रखिया बड़े खिलाडियों को तीम से आटाना जो इस तरह से लगातार इस आई पिल में चलेगा ना वह एक मैच में फर्स्ट रंक हासिल करेगा यह करेगा यह कंफरम है अगर मैं इस तरीके से खेलूंगा तो मेरी भी फर्स्ट सेलेक्षन वाले जिनका बैटिंग ओडर काफ नीचे होता है जो बोलिंग भी नहीं करते वह बी कई बार गरेंग की टीम में आ लाड़ी की नहीं जाधारन बना पार हैं तो सारी बात है दोस्तों वीटियो में करेंगे आसा कर था हुँ वीडियो के माधंसे आप एक अच्छी गरेंड लीग टीम बना लिंगे न कि प्राइम टीम से, या दूसरों के चक्कर में पढकर मठ टीम बनाना, मेरे जैसे ये चक्कर में भी पढकर टीम मत बनाना, जबतक आप खुद ग्रैन लिग टीम नहीं बनाऊगे ना, तब तब आप ग्रैन लिग विं नहीं करे इख, कोई भी बड़ा एक्सपर्ट हो, चाहे को अपना प्रेडिक्शन भी नहीं बताता तो इसी लिए ऐसा नहीं है तीम आपको खुद से बनानी है मैं आपकी हैल्प कर सकता हूं हम रिकोर्ज लेकर आ नहीं कर पारे कभी आप लोगों इस बात पर विचार किया या सिर्फ आप लोग अपनी टीम बनाते रहते हो कि उसके लाड़ी को ले लिया उसकी वीडियो देखिए मेरी वीडियो देखिए आप लोग ने अपनी टीम मना लिए सब से इंपोर्टेंट होता है लगन जिस अब से टीम मनाओगे ना तो लग्या आपकी मेहनत जरूर सफल लाएगी तो इसी आसा के साथ हम प्रेडिक्शन कर रहे हैं इसी आसा के साथ हम लोग सेलेक्शन खिलाड़ी को टीम में ट्राई करते हैं क्योंकि हमने यह तो सीख लिया कि फैंटैसी किस परकार खेल लिए कि खिलाड़ी को ड्रोब करना है लेकिन कुछ बाते ऐसी हैं जो अब तक हम नहीं समझ पाए हैं क्योंकि हमारे दिमाग में किर्केट सवार रहता है कि यह किर्केट है किर्केट एन इस्ताओं का केल है इसमें हर दिन ऐसे उलट पेर होते हैं हर मैच में होते हैं उसके बावज को लेने की कोशिज करेंगे और ग्रेंड लीक के कुछ को मिनिशन मनाएंगे आसा करता हूं दोस्तों वीडियो को आप लोग लाइक करेंगे आप अपने वाई को स्पोर्ट करोगे तो काफी अच्छा लगेगा क्योंकि हम और याप यहां पर मिलकर टीम मनाते हैं दूसरों मैच राजस्तान और दिल्ली के बीच है काफी इंट्रेस्टिंग यह मैच होने वाला है वहीं पर मैच खिला जाएगा स्वामी मान सिंग स्टेडियम जैपूर में जहां पर इस टूनामेंट का एक मैच खिला जा चुका है तो इसकी बात करें पिछली वीडियो में बात कर सब्यां तो लेकिन एक बार फिर से ग्राइन लिग कि टीम बनाने से पहले पिस रिपोर्ट्स इंपोर्टेंट होती है तीस परसंट पिच रिपोर्ट्स काम आएगी आपके अगर आप अच्छे से पिच रिपोर्ट को समझते हो बाखी ग्राइन लीग में सच देखा जाए सब्सक्Adans और उस निकोड़ा करें पर इस पर झालता है और उसके बादग्स सब्सक्राइब ने तो यहां पर बात करें बात करें को ज्यादा है पिछ की बात करें त्रेपन मैच इस पीद पर खेले जा चुकर फर्स टाइम बैटिंग करने वाली तिम ने सिर्फ 19 मैच मिन किये हैं और सेकेंड टाइम करने वाली तिम ने चोती समय कि अपने त्रेकोड के गोड़ी माज़ो आपको बताता हूं उसके बनाने वैसे बनातो वीडियो देखना रिकोर्स देखना तो उसका बैनिफिट उठाना सी को यानि कि आपको यह देखना कि चेजिंग करने वाली तिम ज्यादा मैच मिन कर रही है तो चेजिंग वाली जो टीम होगी उसके फेवर में आप अपनी टीम मना सकते हो तोस होगा आपको पता कौन सी टीम फर्स्ट बैटिंग करेगी कौन सी तीम सैकिंड बैटिंग करेगी उसके अकोर्डिंग इन रिकोर्स का बैनिफिट भी उठाओ यानि कि चेजिंग करने टीम के ठीन में आप अपनी टीम मना सकते हो एक फिर डीचेजिंग करने वाली टीम का रख सकते हो तो करके ते लिए को टरब के बात करें या तो से नीचे सोला बार शूर्स बना गे civर एक सब सक इते नबबार सकोर्स बना है और एक सो नबबब़े से ओपर भी दोस्तों कि पर नो बार स्कोर्स मना वहीं पर दोस्तो एवरेज कोर्स की बात करें ना एक सो आज से एक सो असी के दिश्क पर आए वरीच को से हाइस को स्कूर्स बात करें तो उनसे लोग दो लाश्ट मैश्ट पर के लागा था आर आर वर्सीज एले षीज़ी का हुआ था आरा ने 193 वरन बनाए और च्यार विकेट्स गीरी ऐलस में थोड़ा प्रेसर सुमया के सिर्फ एक्स गहतर रहन पाई थी और च्छाह विकेट्स गीर के थे पेसर को साथ विकेट्स और स्पिनर्स को तीन यानि कि बैट्समेन को अध्साइड वांटेज है उसके बाद पेसर को फिर कई स सब्सक्राइब कर सकते हैं तो कैसे भी पीजो तो सब्सक्राइब कर सकते हैं तो हम अपनी इंपोर्टेंट हो सकते हैं सब्सक्राइब कर सकते हैं जिसमें से राजस्थान रोल्स ने तेरा और दिल्ली के अच्छी है और राजस्थान कमजोर टीम है और ना यह ऐसा दिल्ली अच्छी तीम है सब्सक्राइब करने के तो दिल्ली के फिर में आप अपने की मना सकते हो उसके बाद बात करते हैं दोस्तों खिलाडियों की किस खिलाडी को लेना है कि राजस्थान डोल्स की प्लेंग लेवन की बात करें जोस बटलर जैस्वाल ओपनिंग करेंगे संजू सेंशन रियान प्राग हेट मायर इंपक्ट खिलाडी में रहेंगे घुरुजुरेल आरा सुइन ट्रेंट बोल्ट संधीप सर्मा अवेश्कान युजवंद्राचैल और बर्गर ये इनकी प्लेंग लेगा ना दोस्तों अब यहां से सबसे पहले बॉलिंग आपको पता आया एंबर्गर युजवंद्राचैल आवेश्कान संधीप सर्मा ट्रेंट बोल्ट ये इनके में बोलर्स हैं और आरा सुइन ये छे के छे में बोलर्स है जो आपको ब करने के लेकिन संदीप सर्मा और बर्गर किसी की पताई होती तो उसके अवर कट हो जाएंगे तो अब यहां से किस खिलाडी को लिए चला उससे पहले एक नजर रिसेंट पर डालेते हैं जो स्वटलर दोस्तों लाश्ट मैस में फड़ोप है ग्यारा रन बनाया उससे पहल लेकिन जैस्वाल की बात करें यह भी हिट एंड मीश्टाइब का प्लिश है युवा खिलाडी है और लाश्ट मैच में चोबी सरंड बनाए लेकिन इन दोनों में से ना एक खिलाडी इस में भी फलोफ होगा लाश्ट मैच में दोनों ही थे अलाग कि चोटी ही अच्छी निक जरूर के लिए जैस्वा लेकिन जिस तरह से देखा जाए ना कि लाड बीछिकस ने इन दोनों को कोई अधर खुक किप्टन को को बनाएगा को सबदों को और चोबाएंगा लेकिन थोदा है रिस्क लेना आप लोगों को इन दोनों में से एक को ड्रोड करें था मैंने बट्र को भर किया इसे लिए इन दोनों में से आप सब ऑग कर सकतो और चाहो तो दोनों को भी ले लेना फिर किसी के बड़ी को कर सक्टेऋ साथ कि साथ दूस्तों कप मेरे को क्या लगता की जाइस्वाल इस मैस में जल्द याउट हो सकते हैं और बटलर थोड़ी बड़ी इनिक स्केल सकता है जैस्वाल के मेरे को लग रहा कि फलोप होने के चांचीज हो सकते हैं बाकि वह आपको फैसल है लेना आप टिम से ड्रोप करोगे या ले रहे हो बाकि मेरा उपनीन है जैस्वाल साथ बड़ा स्कोर रहे ते जाइस्वाल को बना रहे ते किसी का द्यान निता संजू संसर्पर हमने बनाया तो मारे अच्छी रहें काई हमारे कैप्टन चला बैसी रहें तो इस मैच में भी अच्छे पिक रहेंगे और मेरे साब से इस मैच में यह लिए की साइक्विल में सबसे ज्यादारन बनाने वाली ख्राड़ी बन सकते हैं संदू से साइकिन मैच में यह मैं कमेंट कर रहा हूं देख लिजिए अब बात करते हैं दोस्तों रियान प्रियाग इसने बड़ी अच्छी निइस खेली बयाली जैसे यह टीम में आया और मेरे को पता चला चाहार नंबर पर बैटिं जाता हो गया है तो वो कन परम्नी है जुरेल बैटिंग और काफी निच्चे हो गया है बीस रन लास्ट मैच में बनाए नोट आउट रहे थे आर असमीन च्यार और बोलिंग करेंगे लेकिन विकेट से एक ही मिला संदीब सर्मा बेट में बोलिंग करेंगे और आलंसर मैच में एक सहल रिकेट व hanno ब्टलय और जैस वालें जैस से एक क्या लेकर चल 수도 था नाम अपने असाब से con मैं क्रूंगा न मैं क्या करोंगाना मतीन याओ टीमों में इन दोनों को DROP करूँगा पीदिन प्रोग याँ-ठीम सबसे पहले मारे उता करा है ले की तीम मैं इसलिए मैं बड़े खाल्र हो आ इसाल और rocky हो गाई इन दो नहीं से सब्सेरी वियान प्राग भी लगब ग्रैंडिक की टीमें तेग्टीक्स रहेंगे उसके बाद प्रेंट बॉल्ट ऺएंगे उसके बाद यानि कि यह चेर खलाडी AMA TRIKT ॥ार्म करें तो यह उसका सकते लेकिन बनाना बड़ा रिस्क्री हो जाएगा इसलिए टीम में रखेंगा वह भी ज्यादा बेनिफिट हो सकता है तो यह कुछ खिलाडी है जो हम अपनी टीम में रख सकते हैं अस्विन भी अच्छा पिकरेगा तो इन साथ खिलाडियों में से छे खिलाडी या पाच खिलाड प्राइब को रख लिया अस्विन बोल्ट और पिर संदीब सर्मा को रख लिया किसी टीम में आप चैल को भी रख सकते हैं यानि कि कंफूजर रहेगा चैल को रखें या संदीब सर्मा को रखें तो आप अपने साथ से देख लीजिए गा अब बात करते दोस्तों दिल्ली क अब यहां से किसको लेकर चलना है प्रकंत यहां से भी होगा दोस्तों पाहर पले में विकर्ष किरने के चैंसिज रहें गे लेकिन यहां से ड्रोप नहीं कर सकते किसी को मान के चलो मिचल मार्स जल्दी आउट हो गया लेकिन यह चार और बोलिंग करेगा तो वहां से विकर्स निकाली तो ग्रांड की टीम हो लेकिन इन दोनों को इसलिए ले रहे हैं मार्च बैटिंग से फ्लोप हो गया तो बोलिंग से विकर्ष निकाल सकता तो इसलिए वादनर अच्छा पिक रहेगा और साथ मैक्सवेल भी लास्ट मैस में अच्छा प्रहर रहे तो फिलाल यह दोन फिक से चाहों तो वार्नर को ड्रोप कर सकते हैं वागर को सबस्क्राइब करेंगे बॉली बात करेंगे फिर बात करते हैं दौस्त दूसरे फिक्स लाड़ी कौन से रहेंगे रिस आत्याग्स लेंगे बढ़े लीकिंगे से लेकिन से मिल सकते हैं तो यह पिक्स निकाले यहां से एक दो तीन चार पांथ अब दो ट्रम काड़ खिलाड़ी यहां से कोन हो सकते हैं लास्ट मैच में हमने शाहिन ओप को मैंने आपको बता दिया था टेलीग्राम पर ट्रम काड़ खिलाड़ी रहेगा और ज्यादा तर मैंने तीन से चार्टे में दी तो लगबग हार्टे में शाहिए उप था तो इसल केश भी निकाली थी बैथ में बोलिंग के थी और वहां पर दो भी केश निकाल लेती तो यह सकता है बाकि कुल्दी प्यादो अच्छा तिकरेगा सुमित कुमार ड्रोप करेंगे पोरल को ड्रोप करेंगे हालकि पोरल वह खिलाड़ी है जो एक परसेंट सेलेक्शन में एक तो यह खिलाड़ी आशे रहेंगे वार्नर निचेल मार्स शाई होप रिशर पंत अक्सर पटेल और कुल्दी प्यादो यह खिलाड़ी लगबग हम अपनी टीम में लेकर चलेंगे और खली लेमद यह साथ हैं पांच फिक्स हैं अब खली लेमद और शाइन होप में से आप अब बात करते हैं दो सी जएंगे आज वीपेर मेंट की प्रमेट स्था हूदा तो वीकिज़ की पूर्मेट bend लेकर चल आओ तो मैंने दोस्तों सेंसंक को ले लिया मैंने रिशाइब को ले लिया मैंने रिशप पंडो रख लिया बोलर्स में मैंने प्रेंट बॉल्टि केड़ों और खालील अम्हान को रख लिया अब दोस्तों देखो आप मेरी टीम में यह मेरी टिमें बटन नहीं तो इस तीम मैंने जाय सवाल को रखा हुआ है कैप्टन की बात करें कैप्टन मीचेल मार्स हैं और वाइस कैप्टन मैंने रिसब पंद जिसका वाइस कैप्टन या कैप्टन सी का सेलेक्शन काफी कम है उसको रखा हुआ यह होगी दोस्तों मेरी एक टीम सेकंड टीम की बात करें मैंने बटलर को रख लिया होप को रख लि लेकिन भी मैंने वार्णर को ड्रोप कर दिया एक रिस्क तो मैं लेकर चलूँगा तिन हाई चले दिस ने से पिछले मैं पैसमेद आपको बताया था या तो गिल फ्लोप होगा और गविल फलोप होगा तो तो सी तरीके से आज भी कनफरम है एक फ्लोप होने वाला आलांडर में मास्क पटेल और रियान प्राव मैंने संदीव सर्मा और खलील अमद यह दो लो सेलेक्शन खिलाडी भी अपने टीम में रख लिए कैप्टन की बात करें तो मनें बटलर को करता मना क्योंकि बटलर मेरे साथ से आज के मैं ज जैस्वाल को नहीं रखा और वार्नर को रख लिया आलांडर में मनें अस्विन मार्ष अक्सर पटेल रियन प्राव बोलर्स में ट्रेंट बोल्ट संदीव सर्मा और खली प्यादो अब इस टीम में दोस्तों मैंने कैप्टन बनाया है कि कुल दीप यादो को जो मेरे साथ स दो वाकर तो रसकते हैं तो यह कुछ मेरी ग्रै की तीम है थो, आप इन में अपने शाफ से चेंजेज़ कर सकते हो, अपनी खुद की तीम मना सकते हो, बाकी जो मेरा दिमाख है, मेरा मैं सीविटड से बनाने वाला हूँ, जो अमने वीडियो में चर्चा की, सासियों हैं यह कोई एक कोई सकते हैं इसके हैं इसलिए आप उसके सिर्स करों कि बेस्ट रहेगा जो आपका मन करें उसके साथ से टीम मना सुनो सब की वीडियो देखो सब की टीम मनाते वक्त अपने दिल की सुनो ताकि आपको यह पस्तावा ना हो कि मैंने उसके कहने पर इस खलाडी को रख लिया और मेरी टीम हार गी तो इसलिए टीम हमेशा अपनी बन मैं भी बागी की टीम में मना लेता हूं तो दोस्तों एक क्यासा करता हूं आप वीडियो तो अपने भाई को जुरूँस करिए गा लाइक करिए गा चैनल को सब्सक्राइब नहीं क्या तो सब्सक्राइब करिए गा और फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम से जुरूद तो दोस्तों नमस्कार नेक्ट मेस में मिलते हैं